Hare Krishna, welcome to our channel the way of law. तो आज के वीडियो में हम लोग सरेंडर के बारे में पढ़ेंगे। सरेंडर किसका होगा यहाँ पे? लैंड का होगा। देखो अभी तो इसका कोई रेलेवेंस नहीं है, लेकिन पहले ऐसा होता था कि लोगों के पास लैंड काफ़ी रहता था, ठीक है, और लैंड पे लोग क्या करते थे, खेती करते थे, अनाज उगाते थे, मतलब कुछ भी चीज़ें उगाते थे, अपनी फसल उगाते थे। अब क्या होता है, जैसे अब देखो इतनी ज़्यादा एडवांसमेंट हो चुकी है टेक्नोलॉजी में, मतलब अगर कोई खेती कर रहा है तो इतने सारी मशीनें हैं, है ना, मतलब बहुत तरीके बन चुके हैं। अगर मतलब जो लैंड है वो फर्टाइल नहीं है, उसे फर्टाइल कर दिया जा रहा है, है ना, इतनी टेक्निक्स आ चुकी हैं। पहले ऐसा नहीं था। जो किसान थे अगर उन्हें पानी चाहिए तो बारिश पे डिपेंडेंट रहेंगे, मशीन का ऐसा कुछ था नहीं, मैं काफ़ी पहले की बात कर रही हूँ। तो ऐसे में अब बताओ, सोचो कोई एक इंसान है, उसके पास खेत है, हम्म, अब वहाँ पे जो लैंड है उस पर कुछ फसल उग ही नहीं रही है, तो लैंड रख के करेगा क्या? खुद एक बात बताओ, लैंड लेके करेगा क्या? उसके लिए बेचारे का खर्चा इतना बढ़ जाएगा उसे रखेगा तो। तो ऐसे में वो क्या करता था, लैंड सरेंडर कर देता था। देखो अभी ऐसा नहीं होता, अभी लैंड के प्राइजेस, ज़मीन के प्राइजेस बहुत हाई हैं, तो अभी कोई नहीं छोड़ता है, ठीक है। पहले यही एग्रीकल्चर वगैरह यही सब चीज़ें मेन ऑक्यूपेशन हुआ करती थी ना। तो अब ये सरेंडर जो है कर कौन कौन सकता है? देखो सरेंडर भूमिधर भी कर सकता है और Asami भी कर सकता है। भूमिधर मैं कह रही हूँ तो मतलब दोनों भूमिधर, भूमिधर विद ट्रांसफरेबल राइट्स और भूमिधर विद नॉन ट्रांसफरेबल राइट्स, दोनों ही कर सकते हैं। अब जो भी आपको रिटर्न कंटेंट स्क्रीन पे दिख रहा होगा ना, मैंने थोड़ा सा डिटेल में लिखा है जिससे कि आपका नोट्स का भी काम हो जाए, ठीक है। समझाऊंगी मैं, और मैंने थोड़ा डिटेल में लिखा है कि आपको आंसर राइटिंग में भी आसानी हो। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं Surrender by भूमिधर। देखो कोई भी जो भूमिधर है वो अपने लैंड को, जो भी लैंड उसके हिस्से में है, उसे सरेंडर कर सकता है, चाहे तो पूरा लैंड कर सकता है या फिर अपने लैंड का कुछ हिस्सा कर सकता है। अब सरेंडर करने के लिए उसे क्या करना पड़ेगा, लिखित में एप्लीकेशन देना पड़ेगा। किसे एप्लीकेशन देगा? तहसीलदार को देगा, और रीज़न बताएगा कि वो सरेंडर क्यों कर रहा है, ठीक है। फिर जो भी मतलब रूल्स हैं, प्रोसीजर है, उन सबको फॉलो करना पड़ेगा। कोड के अंदर जो भी रूल्स वगैरह हैं उन सबको फॉलो करना पड़ेगा। अब तहसीलदार क्या करेगा, अगर वो देखेगा कि इसने पूरा जो भूमिधर है उसने पूरे लैंड को जो है सरेंडर नहीं किया, सिर्फ कुछ पार्ट किया है, तो वो क्या करेगा, अपोर्शन करेगा, मतलब अलग अलग कर देगा कि मतलब ये पता रहेगा ना कि लैंड रेवेन्यू कितना देगा। जो उसने लैंड को सरेंडर कर दिया उसका लैंड रेवेन्यू नहीं देना होगा, है ना। ऑब्वियसली सरेंडर कर ही क्यों रहा है इंसान, कर ही इस वजह से रहा है ना कि लैंड रेवेन्यू ना देना पड़े। अगला देखते हैं हम लोग Surrender by Asami, सेक्शन 119 के अंदर दे रखा है। अब Asami जो है वो सरेंडर कर सकता है, लेकिन भूमिधर से इसका राइट थोड़ा सा अलग है। जैसे भूमिधर जो था वो अपने लैंड के कुछ हिस्से को या फिर अपना पूरा लैंड सरेंडर कर सकता था, लेकिन जो Asami है वो अपने लैंड, पूरे ही लैंड को जो है सरेंडर करेगा, लैंड के कुछ हिस्से को सिर्फ सरेंडर नहीं कर सकता, मतलब पार्टली सरेंडर नहीं कर सकता, या तो पूरा करेगा या तो राइट ही नहीं है करने का।
अब देखो, जैसा भी आपने पढ़ा था कि जो भूमिधर है अगर उसे सरेंडर करना होता था तो वो तहसीलदार को मतलब एप्लीकेशन देता था लिखित में। अब यहाँ पे Asami किसको देगा? अब Asami भी ना इस पर्पस के लिए, सरेंडर के पर्पस के लिए Asami मान लो दो तरीके के होते हैं। एक तो वो होते हैं जिन्होंने, Asami वही होता है ना एक तरीके से, जिन्होंने लीज पे लैंड ले रखी होती है। अगर मोटा मोटा बोलो तो यही है कि जिन्होंने लीज पे लैंड ले रखी है। तो इसमें दो कैटेगरी है, एक तो जिन्होंने भूमिधर से ले रखी है लीज पे लैंड, और एक होता है ग्राम पंचायत से लेने वाले। अकॉर्डिंगली Asami जो है इंटीमेट करेंगे या तो लैंड ओनर को या फिर land management committee को। तो डिपेंड करता है Asami ने लैंड लीज पे किससे लिया है, ठीक है, जिससे भी लीज पे लिया होगा उसे वो इंटीमेट करेंगे। उसके बाद ये लोग जो है नोटिस सरेंडर का लिखेंगे तहसीलदार को। इसके बाद जैसे ही तहसीलदार ऑर्डर दे देगी, land management committee उस लैंड को अपने कब्जे में ले लेगी, मतलब उस लैंड का फिजिकल पोजीशन ले लेगी। अब सरेंडर का इफेक्ट क्या है, मतलब अब मान लो सरेंडर हो गया, आपने लिखा आपका सरेंडर एक्सेप्ट हो चुका है, अब उसके बाद क्या हो गया तो अब क्या होगा? तो सबसे पहले जो भी भूमिधर हो या Asami हो, अब उसका किसी भी तरीके का ना टाइटल है, ना इंटरेस्ट है, ना कोई क्लेम, मतलब अब कुछ नाता रिश्ता सब टूट गया, ना किसी तरीके की लाइबिलिटी है, ना किसी तरीके का राइट है उस ज़मीन से जुड़ा हुआ, कुछ नहीं है। जो भी टाइज थे उस लैंड के बीच में और उस भूमिधर या Asami के बीच में सब टूट चुका है, ठीक है। और फिर आपको पता है कि रेवेन्यू रिकॉर्ड्स होते हैं, तो वो जो रेवेन्यू रिकॉर्ड्स होंगे उसमें भी चेंजेस कर दिए जाएंगे कि अब ये जो लैंड है किसके पोजीशन में आ चुका है, उनके डिटेल्स के बारे में लिख दिया जाएगा, ठीक है, कि ये लैंड पहले किसको बिलोंग करता था उनका नाम हटा दिया जाएगा, मतलब जो भी नेसेसरी चेंजेस हैं वो रिकॉर्ड्स में कर दिया जाएगा। लेकिन देखो अब इसमें एक बात है, अगर जिसको क्या कहते हैं सरेंडर करना है तो इसका जो एप्लीकेशन है ना, चाहे भूमिधर हो चाहे Asami हो, उनका, उनको इस बात का ये जो एप्लीकेशन है मतलब नोटिस जो है वो land management committee को एक अप्रैल से पहले देना है, और जो ज़मीन का कब्जा है पोजीशन है वो एक जुलाई से पहले देना पड़ेगा। और अगर मान लो एक अप्रैल के बाद देता है भूमिधर या Asami, मान लो एक अप्रैल के जो बाद है वो एप्लीके नोटिस दे रहा है कि उसे सरेंडर करना है, तो फिर क्या होगा, फिर उसे जो अगला फसली ईयर है ना, एग्रीकल्चर ईयर, उसका उसमें रेवेन्यू देना पड़ेगा, ठीक है। मान लो जैसे मैं अभी आपको एक Illustration दूंगी, मान लो एक Asami है यहाँ पे, ठीक है, वो जो Asami है वो अपना जो है लैंड सरेंडर, मतलब जो भी राइट है उसके लैंड से रिलेटेड उसे सरेंडर करना चाह रहा है। अब क्या तारीख है, एक अप्रैल से पहले देना पड़ेगा इसका नोटिस, वो तीन अप्रैल को दे रहा है, ठीक। और उसके बाद से लेकिन वो जो पोजेशन है, कब्जा है, वो एक जुलाई से पहले यानी कि तीन मई को दे देता है। लेकिन फिर भी जो अगला फसली ईयर है मतलब एग्रीकल्चर ईयर है, उसे उसमें रेवेन्यू देना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि जो नोटिस था वो एक अप्रैल से पहले देना था, उसने कौन सी तारीख को दिया, तीन अप्रैल को दिया, ठीक है, दो ही दिन लेट हो लेकिन फिर भी उसे लैंड रेवेन्यू देना पड़ेगा। तो इस डेट का ध्यान रखना कि एक अप्रैल से पहले जो है नोटिस देना पड़ेगा, वरना फिर उसे जो आने वाला फसली ईयर है, एग्रीकल्चर ईयर है, उसे उसमें रेवेन्यू पे करना पड़ेगा, उसकी लाइबिलिटी बनी रहेगी।
ठीक है। तो किसी भी तरीके का डाउट हो तो प्लीज़ मुझे बताना, और मैंने यहाँ पे सफिशिएंट कंटेंट लिखा है जिससे कि आप आंसर अपना लिख पाओ। समझाया तो है ही, ऐसा जिसमें कुछ समझाने वाला था नहीं, तो मैंने इधर नोट्स प्रोवाइड किया है। तो किसी भी तरीके का डाउट हो do mention the comment box, will be happy to serve you. Hare Krishna.